Welcome to K Learning Point.
नमस्कार, आज हम लोग सीखेंगे इस वीडियो में सम और विषम संख्याएं पता करना मात्र एक सेकंड में। चलिए देखते हैं बोर्ड पर क्या है। कोई नंबर है, ये सम है कि विषम है, तो ये हो जाएगा आपका विषम। और दूसरा नंबर लिखते हैं, ये कैसा हो जाएगा आपका विषम। ये नंबर लिखा, ये कैसा हो जाएगा सम। एक और नंबर लिखते हैं, ये कैसा होगा विषम। तो इतने इतने बड़े नंबर आप बहुत ही जल्दी बता सकते हैं सम है कि विषम। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, वीडियो को पूरा देखिए, मात्र आप एक सेकंड में सीख जाएंगे कि कोई नंबर सम है या विषम। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या करना है आपको याद कर लेना है थोड़ा सा। यदि किसी नंबर का इकाई का अंक एक, तीन, पाँच, सात, नौ है, यदि किसी संख्या का इकाई का अंक एक या तीन या पाँच या सात या नौ है तो वो संख्या होगी विषम संख्या। ठीक है, बस इतना याद कर लेना है। ऐसे कर लीजिए, तेरह पाँच सौ उन्यासी, तेरह पाँच सौ उन्यासी मतलब एक तीन पाँच सात नौ अगर किसी संख्या के इकाई के अंक में है, इकाई के अंक में है मतलब सबसे लास्ट में है, इनमें से कोई एक नंबर, कोई एक संख्या, कोई एक अंक, तो वो हो जाएगा विषम संख्या हो जाएगी, चाहे कितनी बड़ी ही संख्या क्यों ना बनी रहे। इसी प्रकार यदि किसी संख्या के इकाई का अंक जीरो, दो, चार, छः, आठ है, यदि किसी संख्या का इकाई का अंक जीरो, दो, चार, छः, आठ है तो वो संख्या हो जाएगी, कैसी संख्या हो जाएगी, सम संख्या हो जाएगी। बस इतना आपको याद रखना है। विषम के लिए एक तीन पाँच सात नौ और सम के लिए जीरो दो चार छः आठ। बस आप करना सीख जाएंगे। देखिए यहाँ पर ये लिखा था सत्ताईस हजार आठ सौ सड़सठ, लास्ट का इकाई का अंक कितना था, सात, सात था, तो ये देखिए सात, सात में क्या हो जाएगा विषम, तो ये हो गई थी आपकी विषम संख्या। इसी तरीके से देखिए ये था दो लाख छियासी हजार सात सौ इक्यासी, ये सम है या विषम, लास्ट में देखिए कितना है एक, एक है तो एक में क्या होता है विषम, तो ये हो जाएगी विषम। बिना भाग दिए कितने आसानी से आप सीख पा रहे हैं। इसी तरीके से इस नंबर को देखिए, लास्ट में कितना है जीरो, जीरो होने पर क्या होगा सम, तो ये सम संख्या हो गई। इसी तरीके से ये वाला देखिए, इतना बड़ा नंबर है, इतनी बड़ी संख्या है, लास्ट में कितना है? पाँच, तो इकाई का अंक पाँच है, पाँच में क्या होगा? विषम। इस तरीके से आप बहुत ही जल्दी पता कर सकते हैं कोई संख्या सम है या विषम। तो चलिए कुछ और संख्याएं देख लेते हैं। भागिएगा मत, वीडियो को पूरा देखिए तभी आप सीख पाएंगे। वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो चलिए देखते हैं। चलिए, ये इतना बड़ा नंबर है, अब इसमें भाग नहीं देना है, पता करना है कि ये विषम संख्या है या सम संख्या। तो क्या आप बता सकते हैं ये सम संख्या है या विषम संख्या? तो वीडियो को कर दीजिए पुश, वीडियो को रोककर आप कमेंट में बता दीजिए कि ये सम संख्या है या विषम। जल्दी से लिखिए। ठीक है, आपने कर लिया होगा। चलिए अब देखिए इसका लास्ट का नंबर देखते हैं। लास्ट का अंक कितना है? नौ। तो ये सम होगी कि विषम? अभी बताया था आपको कैसी हो जाएगी? विषम संख्या। ये हो जाएगा विषम क्योंकि लास्ट में नौ है। अगला, अगली संख्या है ये, लास्ट में देखिए क्या है? छः। तो ये सम होगा कि विषम? क्या हो जाएगा? ये संख्या हो जाएगी सम। इसी तरीके से इस नंबर को देखिए, ये सम है या विषम? लास्ट में क्या है? एक, तो ये हो जाएगी विषम। क्या हो जाएगी? विषम। तो आपने सीख लिया है सम या विषम संख्या पता करना। तो आपके सामने एक एक क्वेश्चन है, ये कि संख्या है, इसको आपको बताना है ये सम है या विषम। ऑप्शन आपके सामने है ए सम, बी विषम, सी दोनों, डी कोई नहीं। तो इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही है, उसको आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। ये जो संख्या है सम है या विषम है या दोनों है या कोई नहीं है। तो एक बार और जान लीजिए, यदि सम होगा तो इकाई के अंक होंगे जीरो, दो, चार, छः, आठ। यदि विषम होगी संख्या तो इकाई का अंक होगा एक, तीन, पाँच, सात, नौ। तो इस तरीके से आप पता कर सकते हैं। इसको कहीं नोट कर लीजिए। नोट करने से क्या होगा, लिखने से क्या होगा, आपको याद रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मैं जल्दी लौटूंगा एक नई वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।